हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? Welcome back to my youtube channel. आज हम केक बनाएंगे भी बिल्कुल आसान तरीके से, आटे और गुड़ का। ये बहुत टेस्टी बना था, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। आप लोग एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके पास जो जो ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप वो डालिएगा। हमने तो kaju, badam, akhrout, kishmish, काली वाली kishmish और मी kharbuze की आठ से दस चेरी, इसे बारीक काट लिया है और एक मेज़रमेंट के हिसाब से सारे सामान डलेंगे, नहीं तो केक सही से बनेगा नहीं। हमने सारे ड्राई फ्रूट्स एक जगह एक कप में कर लिया है। अभी हमारे कप में जगह बची हुई है, तो इसमें करीब एक मुट्ठी tuti fruity आ जाएगी। tuti fruity आप ज़रूर डालिएगा, इससे केक का कलर देखने में भी कलरफुल अच्छा लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। अब हमारे ड्राई फ्रूट्स एक कप पूरे हो गए हैं, उसे साइड में रख देंगे। अब हम गुड़ लेंगे, उसे बारीक काट लेंगे। इस तरह से बारीक काटने के बाद आधा कप गुड़ लेंगे। अब हम एक कढ़ाई या पैन चढ़ा देंगे गैस पे और कम आंच कर देंगे। इसमें हम वन फोर्थ कप पानी डालेंगे और आधा कप गुड़ डाल के इसे चलाएंगे। इसे इतनी देर तक चलाना है कि ये गल जाए बिल्कुल। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गुड़ का टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाता है, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसे चम्मच को रोकना नहीं है, नॉन स्टॉप चलाते रहना है। अब इस तरह से झाग सा हो जाएगा, तब इसमें हम अपना एक कप ड्राई फ्रूट जो हमने बना के पहले से तैयार करके रखा था उसे डाल देंगे और थोड़ी देर इसे गैस पे पकाएंगे कम आंच पे। इससे मेवे फूल भी जाते हैं और अच्छे से पक भी जाते हैं।
थोड़ी देर पका लेंगे, करीब तीन चार मिनट, फिर इसे गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए बिल साइड में रख देंगे। अब हम दो संतरे लेंगे, इसे बीच से काट देंगे। इन संतरों के रस निकालने हैं, जूस। आप बाज़ार से भी ले सकते हैं, आप मिक्स जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। हमने संतरे का यूज़ किया, इससे इस केक की खुशबू बहुत अच्छी आती है। हमारे संतरे थोड़ा सूख गए थे तो इस तरह से पूरा गूदा निकल आ रहा था। थोड़ी देर तो हमने इस तरह से निकाला, निकालने की कोशिश की तो नहीं निकला, फिर हाथ से स्क्वीज़ किया। दो संतरे कम हो गए थे तो फिर हमने एक संतरा और काटा और उसको भी हाथ से कुछ इस तरह से निकाल दिया और रोटी सेकने वाले इस तरह से लकड़ी के किसी भी चीज़ से आप इस तरह से दबा दबा के सारे जूस निकाल सकते हैं। मेरे पास जूसर नहीं है, अगर आपके पास जूसर हो तो आप जूसर से निकाल लीजिएगा। अब हमारे पास ये आधा कप संतरा हमें मिल गया। बिल्कुल इस, ये जो मिक्सचर है बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी इस पर संतरे का रस मिलाइएगा, नहीं तो कड़वापन आ जाएगा अगर आप गर्म में मिलाएंगे तो। इसे इस तरह से खूब चला के अच्छे से मिला देना है, है और करीब एक घंटे इसे रख देना है। अगर आपके पास टाइम हो तो और दो तीन घंटे रख सकते हैं आप आराम से। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें तीन छोटी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े, दो लौंग और आधा चम्मच जिंजर पाउडर, सौंठ और इसमें डेढ़ चम्मच चीनी डाल देंगे क्योंकि इतने मसाले पिस नहीं पाएंगे। थोड़ा क्वांटिटी बढ़ाने के लिए इसे चीनी डाल दी। अब ये आसानी से पिस जाएगा और थोड़ा बहुत जो रहेगा उसे बाद में छान लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें वन फोर्थ कप makhan makhan डाल के मेल्ट कर लेंगे। मेल्ट करने के बाद ही इसका, इसको मेजरिंग कप से मेज़र करेंगे। अब हमने गैस जला के ये पैन रख दिया। अब makhan मेल्ट होने लगेगा। गैस कम पे है। दूसरी तरफ हम एक बर्तन लेंगे, उस, उसके साइज से ही जो बटर पेपर आता है, केक बेक करने का पेपर आता है, उसी के हिसाब से उसको राउंड शेप में काट लेंगे। इस तरह से करिएगा, फोल्ड करिएगा और इस तरह से काट लीजिएगा। अगर थोड़ा बड़ा हो जाता है तो कोई मसला नहीं है। आप देखिए मेरा भी बड़ा हो गया था।
तो हमने एक कट लगा के उसे आधा कट कट लगा के इसे हमने रख दिया, वो अपना साइज़ ले लेगा। इस तरह से काट दीजिएगा, वो अपना साइज़ खुद ले लेगा। इसके चारों तरफ़ भी हमने पर काट के लगाया ताकि हमारा केक चिपके नहीं। अब हमारा बर्तन तैयार हो गया, अब इसमें केक डालने की तैयारी करेंगे। अब एक भगोना लेंगे, आप कुकर भी इस यूज़ कर सकते हैं, सीटी और रबर निकाल दीजिएगा और गैस कम कर दीजिएगा, उसमें स्टैंड रख के उसको प्री हीट होने के लिए रख दीजिए। अब इसमें हम एक वन फोर्थ कप makhan डालेंगे और वन फोर्थ कप doodh डालेंगे। doodh नॉर्मल लीजिएगा और इसे अच्छे से मिला दीजिएगा। अब इसमें हम आधा कप doodh पाउडर milk powder डालेंगे और जो मसाले हमने पीस के रखे हैं उसे डाल के इसे इस तरह से छान लेंगे और इस doodh वाले मिक्सचर में इस तरह से मिला लेंगे। हमने तीन ड्रॉप वनीला एसेंस डाला है खुशबू के लिए। अगर आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं, इसमें खुशबू के लिए मसाले डले हैं। हम आज केक मैदे का नहीं बनाएँगे, आज हम आटे का बनाएँगे, तो इसलिए सबसे पहले एक कप aata लेंगे, उसे छान लेंगे और उसके बाद वन फोर्थ कप aata और लेंगे, मतलब सवा कप आटे का हम आज केक बेक करेंगे। इसे इस तरह से मिलाने से नहीं मिल रहा था, जो हम हमने ये मिक्सचर तैयार करके रखा था उससे डाल के खूब अच्छे से मिला देंगे। ये खूब अच्छे से मिल जाता है आसानी के साथ। अब इसमें हम एक चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे, वन फोर्थ टीस्पून खाना सोडा डालेंगे। इसे एक्टिवेट करने के लिए इसमें एक चम्मच विनेगर डालेंगे। ये इस तरह से मिक्स हो जाएगा हमारा तैयार। अब इसे हम अपने डिब्बे में ट्रांसफ़र करेंगे। आप किसी स्टील के बर्तन में, सिल्वर के बर्तन, किसी में भी इस केक बना सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसे डाल के इसे बराबर कर लेंगे चम्मच की मदद से।
अब ऊपर से कुछ इसमें मेवे डालेंगे। इसे ज़्यादा पतला मत कीजिएगा, नहीं तो जो मेवा हम ऊपर से डालेंगे वो नीचे बैठ जाएगा। kaju डाल दिया हमने, kishmish डाली थी, जो मेवे अंदर डालें वो थोड़ा थोड़ा और ऊपर से डाल दिया तो वो गार्निशिंग के लिए वो अच्छा लगने लगेगा। इसमें वो डाल देंगे चेरी और tuti fruity से कलर अच्छा आ जाता है, इसे डाल, इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अब हमारा केक होने के लिए तैयार है। जो बर्तन हम पहले से प्रीहीट कर रहे थे, पाँच मिनट पहले रखा था। अब इसमें इस तरह से इसे डाल के, हमारा ये कागज़ बड़ा हो रहा था तो हमने इसे काट दिया था, ढक्कन से ढक देंगे। अब ये इसे एक घंटे तक पकाएंगे और इसे पक गया है ये कैसे पता लगाएंगे, टूथपिक लेके उसमें डाल के देखेंगे तो हमें पता, अगर उसमें लगा नहीं रहेगा, एकदम साफ टूथपिक निकल आएगी तो हमारा केक बनके तैयार हो गया है। अब हमने अपना केक निकाल लिया है। इस तरह से पलट के पहले नीचे का ही बटर पेपर निकालेंगे और अब किनारे का भी निकाल देंगे। जैसे कि कल क्रिसमस है, आप इस केक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाने में बहुत आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। इसमें हमने ना मैदे का यूज़ किया है और ना चीनी का। गुड़ भी हेल्दी होता है और आटा भी। आप अपने बच्चों को कुछ हेल्दी खिलाना चाहते हैं तो इस केक को ज़रूर बेक कीजिएगा, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, इंशाल्लाह आपके बच्चों को ज़रूर पसंद आएगा। देखिए हम, मेरा केक कितना स्पॉन्जी है, अंदर तक सारी चीज़ें पक गई हैं। केक को बेक होने में पूरा एक घंटा लगा था, दस पाँच मिनट ज़्यादा भी लग सकता है, आप, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा।